अस्सलाम वालेकुम। आज के editorial का टॉपिक है सेंसस रिजल्ट्स। ये इस बारे में है जो 2017 में सेंसस हुआ था, उसके रिजल्ट्स जो हैं वो अब आए हैं और वो अप्रूव भी हो गए हैं। तो editorial रीड करते हैं और देखते हैं इसमें क्या डिस्कशन हुई है। That the results of the national census 2017 were approved by the federal cabinet on Tuesday. जो 2017 में नेशनल सेंसस हुआ था उसका रिज़ल्ट जो है वो अप्रूव हो गया कैबिनेट में ट्यूसडे को, इस ट्यूसडे को, three years after the fact. जब ये एक्सरसाइज हुई उसके तीन साल बाद अप्रूव हुआ है। Is an indication of how contentious the exercise has been. इस बात से ये पता लग रहा है कि तीन साल बाद जो रिज़ल्ट आया है, इस बात से ये पता लग रहा है कि ये कितना ज़्यादा कंटेंशियस है, यानी कि डिस्प्यूटेबल है, यानी कि मुतनाज़ा है कि इसमें कुछ ज़्यादा ही शक शुबहात है जो इतनी देर में इसका रिज़ल्ट आया है। The MQM which earlier had emphatically rejected the results but is now an ally of PTI government. MQM जो है सबसे ज़्यादा एम्फेटिकली, एम्फेटिकली का मतलब है सबसे पुरजोर तरीके से इस रिजल्ट्स को जो रिजेक्ट किया था एमक्यूएम ने किया था, जो अब पीटीआई गवर्नमेंट के एले हैं, यानी कि दोस्त हैं, गठजोड़ में इनके साथ हैं। या submitted a dissent note. Dissent का मतलब होता है इख्तिलाफ़ राय। तो उन्होंने इस रिज़ल्ट पर अपना इख्तिलाफ़ राय जमा करवा दिया है कि हम इस रिज़ल्ट से मुतमईन नहीं हैं। It was decided at the meeting presided it was decided at the meeting presided over the Prime Minister Imran Khan to send the census report to the Council of Common Interest for the provinces to sign off on. Meeting में ये डिसाइड हुआ कि प्रिसाइडेड, प्रिसाइडेड मतलब होता है कि सरबराही करना किसी चीज़ की या किसी चीज़ के सदर होना। मीटिंग में डिसाइड हुआ, जो मीटिंग प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में हुई थी, कि सेंसस रिपोर्ट्स जो हैं काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को दे दिए जाएं। For the provinces to sign off on. Sign off on का मतलब होता है कि अब ये चीज़ अप्रूव हो चुकी है, अब इसमें कोई चीज़ चेंज नहीं होगी। तो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को रिपोर्ट दे दी कि वो प्रोविंसेस को दे और अब इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी, किसी का कोई भी इख्तलाफ है तो वो इसमें शामिल नहीं किया जाएगा, उसके ऊपर नज़रसानी नहीं की जाएगी। Further the cabinet propose that the exercise be conducted every three years instead of decennially as mandated by the constitution. Decennial कहते हैं एक दिहाई को, यानी कि दस साल को। और कैबिनेट में फर्दर ये भी बात हुई है, ये भी डिसाइड हुआ है कि ये जो सेंसस की एक्सरसाइज है, यानी कि सेंसस जो होते हैं वो हर तीन साल में होंगे, ना कि हर दस साल में जैसे कि पास्ट में होता रहा है। A periodic census is essential for running the country, at least if it is to be run with the help of reliable statistical data.
अब पीरियोडिकल पीरियोडिकल का मतलब होता है कि एक मतलब चीज़ बार बार रिवाइज होना। सेंसस तीन साल में एक बार, जैसे कि इन्होंने पहले कहा, होना ज़रूरी है कंट्री के लिए। और इसके लिए रिलायबल स्टैटिकल डेटा होना चाहिए। रिलायबल का मतलब होता है काबिल एतमाद और स्टैटिक का मतलब होता है कि आदाद शुमार। यानी कि ऐसी सेंसस ऐसा होना चाहिए कि जिसमें सब लोगों का एतमाद शामिल हो। Providing a detailed socio economic picture, it guides governments in framing policies and allocating funds for them. Socio economics socio economics का मतलब होता है कि माशरती हालात क्या हैं या समाजी हालात क्या हैं। तो ये कहना है कि ऐसा रिलायबल स्टैटिकल डेटा मिले कि उसमें डिटेल्ड सोशो इकोनॉमिक पिक्चर हो, यानी कि पूरा तफसीलन पता चले कि कौन कितने गरीब लोग हैं, कितने अमीर लोग हैं, कितने मिडिल क्लास हैं, ताकि गवर्नमेंट को पॉलिसीज़ बनाने में आसानी हो और उनके लिए फ़ंड्स एलोकेट करने में, यानी कि फ़ंड्स उनके नाम करने में आसानी हो। The population distribution mapped by the census factors into the NFC award. NFC award क्या है? नेशनल फाइनेंस कमीशन। ये एनएफसी अवार्ड क्या काम करती है कि कि सारे ये बजट बनाती है, एक तरीके से फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर आती है कि कहाँ पे कितने बजट, कहाँ पे कितने फंड्स लगाने। सेंसस का जो तरीक़ेकार था सारी पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन का कि कौन से गोठ हैं, कौन से शहर है, ये सब जो बनाया गया था तरीक़ेकार वो एनएफसी अवार्ड ने बनाया था। और एनएफसी अवार्ड कब से है पाकिस्तान में? 1951 से है, जब पहला सेंसस पाकिस्तान में हुआ था। The delimitation of constituencies and the allocation of seats in parliament. Constituency मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये होता है हल्का बंदियाँ, कि कितने लोगों के ऊपर कितने एमपीए या कितने एमएनए होंगे। तो एनएफसी अवार्ड और क्या काम करती है कि हुदूद बताती है हल्का बंदियों की कि कितने लोगों पर कितने कितने लोगों पर एक हल्का होगा, इसकी डीलिमिटेशन करती है, इसकी हुदूद बनाती है। और दूसरी क्या चीज़ करती है, allocation of seats in parliament, और पार्लियामेंट में कितनी सीट्स होंगी, किस जगह से कितनी सीट्स आएंगी। Its results are thus not only critical for the country's future, इसका रिज़ल्ट जो आया है सेंसस का वो सिर्फ कंट्री के फ्यूचर के लिए नाजुक सूरत हाल नहीं है, but they also got the heart of political power that is dependent on changing population dynamics. ये सिर्फ इस बात के ऊपर नहीं है कि अगर डेटा ठीक नहीं आया तो लोगों को फंड्स ठीक एलोकेट नहीं होंगे। इसकी मेन जो बात है वो है पॉलिटिकल पावर की, कि मिसाल के तौर पे अगर किसी जगह की आबादी सेंसस के ज़रिए कम दिखाई गई तो वहाँ से कम सीट्स एलोकेट होंगी। तो ये पॉलिटिकल लीडर्स जो है अपने हिसाब से तय करते हैं कि अगर जहाँ से उनका वोट बैंक नहीं है, अगर वहाँ की सीट्स ज़्यादा आ जाएंगी तो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंस जो है वो ज़्यादा होंगी और वहाँ से फिर सीट्स जो है पार्लियामेंट में ज़्यादा होंगी। पार्लियामेंट्स में सीट्स ज़्यादा होंगी तो हुकूमतें भी फिर इन्हें मिलेंगी। तो इस वजह से पॉलिटिशियंस क्या करते हैं, सेंसस रिजल्ट्स को चेंज करते हैं अपने हिसाब से। With various distortions having crept into the political arena due to periods of unelected rule and disputed elections. इसमें पहला डिफ़िकल्ट वर्ड है डिस्टॉर्शंस। डिस्टॉर्शन का मतलब होता है किसी चीज़ में बिगाड़ होना, उसका घुमा फिरा देना उस चीज़ को, ये काफ़ी ख़राब कर देना। क्रैप्ट जो है वो पास्ट फॉर्म है क्रीप की। क्रीप का मतलब होता है रेंग रेंग के चलना या बिल्कुल ना होने के बराबर चलना। और इसकी दूसरी मीनिंग एक और भी है, वो ये है कि अनसुना कर देना। In the political arena due to periods of unelected rule. और डिस्प्यूटेड का मतलब होता है झगड़ा, यानी कि इलेक्शंस जो होते हैं उनके अंदर झगड़े होते हैं कि जो हार जाता है वो कहता है इलेक्शन सही नहीं हुआ। तो इस पूरी लाइन का मतलब है कि सेंसस ना होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा बिगाड़ पैदा हुआ और उस बिगाड़ होने की वजह से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो काबिलियत नहीं रखते, वो मुख्तलिफ़ अदवार में, डिफरेंट पीरियड्स में, पॉलिटिकल अरीना में यानी कि पॉलिटिक्स में शामिल हुए और इलेक्ट हुए बगैर भी उन्होंने रूल किए जगहों पे। और इलेक्शन सारे ऐसे हुए कि जिसके ऊपर सबको एतराज़ था कि इलेक्शन ठीक नहीं है। तो सेंसस ना होने की वजह से ये सारे बिगाड़ भी पैदा हुए। The holding of census itself and become a fraught undertaking. इसमें वर्ड है फ्रॉड। फ्रॉड का मतलब होता है कि अपनी मर्ज़ी के रिजल्ट्स बनाना, और अंडरटेकिंग मतलब होता है कि किसी चीज़ से वाबस्ता होना या उस किसी काम में हामी भरना। तो सेंसस को रोकना ये ख़ुद इस बात की दलील है कि पॉलिटिशियंस जो है अपनी मर्ज़ी के रिजल्ट्स बनाने में इनकी भी हामी थी, ये भी नहीं चाहते थे कि सेंसस हो। Consider how the intervals of national census taking have become have become longer. ये देखा जाए कि शुरू से जो सेंसस जो है वो हर दस साल में होते थे, उनका जो इंटरवल है, उनका जो टाइम है वो दस साल से उन्नीस साल कैसे हो गया है? ये इसी वजह से हुआ है कि पॉलिटिशियंस खुद नहीं चाहते थे कि सेंसस हों। After independence the exercise has been held in 1951, 61 and 72। Independence के बाद से जो सेंसस हुए हैं वो टोटल ये है कि 51 में हुए, उसके 10 साल के वक्फे के बाद 61 में हुए, फिर 72 में। 72 में होने की वजह क्या है, 11 साल होने की वजह क्या है, a year later because of the 1971 war. 1971 में वॉर चल रही थी, इस वजह से सेंसस नहीं हो सके, तो इसलिए 72 में हुए। फिर उसके बाद 81 में हुए, फिर 98 में हुए। तो ये 91 में होने चाहिए थे, ये 98 में हुए। And the most recent 19 years later. और फिर 98 के बाद जो हुए वो 2017 में हुए, जो कि 19 साल के वक्फ के बाद हुए।
तो ये पहले तो दस साल के वक्फे से होते थे, तो फिर उसके बाद ये वक्फा बढ़ता क्यों गया? ये इसी वजह से कि पॉलिटिशियंस नहीं चाहते थे कि सेंसस हो और नई हल्के हल्का बंदियाँ हों। Even so the two the two thousand seventeen was held only after the Supreme Court order it. और ये 2017 में भी नहीं होते, ये इस वजह से हुए कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि सेंसस करवाओ, मरदमशुमारी करवाओ। The conduct of the exercise by the Pakistan Bureau of Statistics PBS and the constitution of the PBS Governing Council raised a number of misgivings, especially among the smaller provinces, and the results were widely disputed. अच्छा, ये एक्सरसाइज यानी कि मरदमशुमारी जो की गई थी, ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स से जब डेटा आया उसका मरदमशुमारी का, तो इसमें पता चला कि इनकी जो पीबीएस और इनकी जो काउंसिल है उसने काफ़ी सारा डेटा जो है वो गलत दिया था, और गलत जो डेटा था वो ज़्यादातर स्मॉलर प्रोविंसेस के बारे में था, यानी कि स्मॉलर प्रोविंसेस में जो है वो सिंध भी आता है। तो इन प्रोविंसेस के बारे में जो डेटा दिया गया था वो मुतनाज़ा था, वो डिस्प्यूटेड था। Aside from other procedural anomalies, the census was conducted without a pilot survey and not followed up by the post enumeration survey. Procedural anomalies, procedural मतलब होता है तरीक़ेकार, एनोमलीज मतलब होता है बेज़ाब्तगी। तो ये कह रहे हैं कि चलो एक बात को इसको भी साइड में रख दो कि तरीक़ेकार जो था वो काम करने का वो ठीक नहीं था, लेकिन उसके बाद दो स्टेप्स और होते हैं, जो कि एक होता है पायलट सर्वे। पायलट सर्वे का मतलब होता है कि जो क्वेश्चनरीज हुए हैं वो देखते हैं कि वो ठीक हैं भी कि नहीं है। जो सेंसस वर्कर्स जो हैं वो सर्वे लेकर आए हैं, क्वेश्चंस क्वेश्चनरीज लेके आए हैं, क्या वो ठीक है, वो कंपेयर करते हैं और एक अपने प्रोसीजर से देखते हैं, उसको कहते हैं पायलट सर्वे। तो पायलट सर्वे भी नहीं हुआ। दूसरी है PES, post post enumeration survey. इसमें क्या होता है कि इसमें देखते हैं वो दोबारा एक महीने बाद तकरीबन सेंसस के कि कोई रह तो नहीं गया या ऐसा तो नहीं किसी को ज़्यादा गिन लिया हो, तो ये स्टेप भी इनका नहीं हुआ। तो सेंसस जो हुआ वो ख़ुद भी एक उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है डिस्प्यूटेड है वो। और दूसरी चीज़ ये है कि आगे के उसके दो स्टेप्स जो हैं वो भी नहीं हुए, पायलट सर्वे और PES survey. These mechanisms assess the quality of the data and as widely accepted practice are included as components of the overall operation. Assess का मतलब होता है किसी चीज़ का एस्टिमेट लगाना या किसी चीज़ कुछ पॉइंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये सोचना कि इस चीज़ में कितनी हकीकत है ये चीज़ ये चीज़ कितनी सही है। तो ये सारे मकैनिज़्म जो हमने ऊपर पढ़े, ये सब देखते हुए इस बात का अंदाज़ा लगाया जाता, जा सकता है कि डेटा जो है कितनी क्वालिटी का था। डेटा कलेक्ट करने का हम तरीक़ाकार भी देख सकते हैं जो शुरू से तरीक़ाकार चलता हुआ आ रहा है, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता, सब अपनी मर्ज़ी से बनता है, तो वो इस डेटा में कितनी सच्चाई है। A flawed census in a country already riven with ethnic and religious fault lines. Flawed मतलब होता है कि कोई चीज़ इनकरेक्ट हो, ऐबदार हो, या वो मशहूर ही अपने ख़राब होने की वजह से हो। और राइवन का मतलब होता है कि बिल्कुल पारा पारा कर देना, बिल्कुल समझ लें कि ख़त्म कर देना। With ethnic and religious fault lines, fault lines का मतलब होता है कि पहले से कोई चीज़ पता हो कि यहाँ से इस किसी काम में इस जगह से जो है वो फॉल्ट है। तो हमारे पास जो रिलीजियस एंड एथनिक, एथनिक मतलब होता है कि तहज़ीबी, हमारा जो कल्चरल और रिलीजियस जो हमारे अंदर ख़राबियाँ पैदा हो रही हैं वो उसकी एक बड़ी वजह ये सेंसस भी है। अ फ्लॉड सेंसस, फ्लॉड मतलब होता है इनकरेक्ट, यानी कि डिस्प्यूटेड सेंसस जो है ये in a country already riven, riven निकला है राइफ से, राइफ का मतलब होता है किसी चीज़ को बिल्कुल छलनी कर देना। With ethnic and religious fault lines, एक तो पहले ही मुल्क में जो है वो दो चीज़ों पे झगड़े हैं, एक तो नस्ल परस्ती पे और दूसरा जो है वो रिलीजियस। इन चीज़ों के ऊपर लोग जो है अभी तक भी झगड़ रहे हैं। और वहाँ पे दूसरी चीज़ जो ये हमें दे रहे हैं कि गलत सेंसस की रिपोर्ट्स दे रहे हैं। Stokes further dissent and alienation, तो ये मज़ीद स्टॉक्स का मतलब क्या होता है, आग भड़काना, और डिसेंट आपने ऊपर पढ़ा इख्तिलाफ़ राय, तो ये इख्तिलाफ़ राय की जो एक हदूद हैं उसको भी पार कर जाएगी ये चीज़ें। जैसे कि अब रिलीजियस आप सबको पता है कि इख्तिलाफ़ राय एक अलग चीज़ होती है और अब एक दूसरे को काफिर कहना आम बात सम, आम बात हो चुकी है। तो इसकी बुनियाद ये शुरू कहाँ से हुआ था, ये इख्तिलाफ़ राय से ही शुरू हुआ था जो आज एक दूसरे को लोग काफिर कह रहे हैं। तो सेंसस भी जो है वो अभी शुरू हुआ है और इस पर सिर्फ इख्तिलाफ़ राय समझी जा रही है, जो कि बांग्लादेश के टाइम पे भी यही हुआ था कि सेंसस के रिजल्ट्स जो है वो डिस्प्यूटेड थे। उसको सिर्फ शुरू इस बात से हुई थी कि वो इख्तिलाफ़ राय थी, लेकिन उसका एंड क्या हुआ कि वो एक अलग कंट्री बन गया है। तो सेंसस भी जो है वो अभी इनकरेक्ट हमें लग रहा है कि ये एक छोटी सी बात है, इख्तिलाफ़ राय है सिर्फ, लेकिन इसके फाइनल रिजल्ट्स जो होंगे वो बहुत ख़राब होंगे। The census taking process itself must be revisited and amended to ensure a transparent and credible exercise. तो सेंसस को जो है उसको दोबारा देखना चाहिए और अमेंड अमेंडेड निकला अमेंडमेंट से, यानी कि तरमीम, यानी कि चेंजेस, तो उसमें कुछ चेंजेस करनी चाहिए और सेंसस के जो रिजल्ट्स हैं उनको ट्रांसपेरेंट बनाया जा बनाया बनाना चाहिए ताकि सबका एतमाद जो है उसके ऊपर बहाल हो। 200 million plus people deserving nothing less, 20 crore से ज़्यादा इस मुल्क की आबादी है और आबादी को मिल कुछ नहीं रहा है। यहाँ आज का editorial ख़त्म होता है। नेक्स्ट editorial तक के लिए खुदा हाफिज़।